हेलो नमस्कार, गुड इवनिंग, जय हिंद जय भारत। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल आवाज India पर। और आज हम बात करने वाले हैं किसान क्रेडिट कार्ड योजना 2021 के बारे में, जिसमें आए हैं कुछ नए बदलाव जिससे मिल रही है किसानों को राहत। जी हां, यहाँ आप जानते ही हैं कि किसान क्रेडिट कार्ड योजना के जरिए एक लाख साठ हजार रुपए का लोन किसानों को बिना किसी गारंटी के दिया जाता था, लेकिन अब इस लोन को बढ़ाकर 3 से 5 लाख रुपए कर दिया गया है। सन 2021-22 के बजट में भी यहां पर 10,000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं इस लोन के लिए। जी हां, यहां पर साथ ही साथ आपको बताना चाहेंगे कि पशुपालक तथा मछुआरों को भी इसमें शामिल किया गया है तथा वे अपना किसान क्रेडिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं तथा आपको यहां पर बिना गारंटी के लोन दिया जा रहा है सिर्फ सिर्फ चार प्रतिशत की ब्याज दर पर, जो कि बहुत ही सस्ता है। लगभग 25 लाख किसानों को, 25 लाख लाभार्थी किसानों को इस साल इससे जोड़ा जाएगा तथा लगभग 2000 से अधिक बैंक की शाखाओं को यह काम सौंपा गया है तथा यहां पर 2000 से अधिक बैंकों की शाखाओं में यह काम बहुत तेजी से किया जा रहा है। एक साल के अंदर अंदर इस ब्याज को चुकाने वाले जो किसान होंगे उन्हें अतिरिक्त लाभ भी दिया जा रहा है। यहां पर उन्हें लगभग पांच फीसदी की छूट भी दी जा रही है। यहां पर जैसा कि आप सभी जानते हैं कि किसान क्रेडिट कार्ड योजना के आरंभ में किसानों को कम ब्याज दरों की कम ब्याज दरों पर लोन उपलब्ध करवाया गया था और अब भी लगभग बयालीस प्रतिशत किसान इस योजना से नहीं जुड़ पाए हैं और खेती के लिए साहूकारों से इससे का से ऋण ले रहे हैं। लेकिन अब पशुपालक मत्स्य पालन के लिए भी इस योजना के माध्यम से गारंटी फ्री लोन दिया जा रहा है। लगभग चौदह करोड़ किसानों को बीमा गारंटी भी दी जा रही है। जी हां, बीमा गारंटी के कर्ज दिए जा रहे हैं। जिन किसानों के पास कृषि योग्य भूमि है वे किसान क्रेडिट कार्ड बनवा रहे हैं। इससे किसानों को कम ब्याज की दरों पर लोन मुहैया करवाया जा रहा है। साथ ही साथ किसी दूसरे की जमीन पर काम करने वाले किसानों को, श्रमिक किसानों को भी KCC लोन दिया जा रहा है, जहां पर केवल पांच प्रतिशत की फीसदी का ही उन पर ब्याज लगेगा तथा ये इनकम टैक्स के दायरे में भी नहीं आते हैं तथा किसान KCC लोन के लिए ऑनलाइन तथा ऑफलाइन दोनों ही तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। जी हां, लगभग बीस हजार से अधिक बैंक शाखाओं में किसान क्रेडिट कार्ड का अभियान जारी हो चुका है तथा अब तक देश में लगभग 9.74 करोड़ किसानों ने अपना रजिस्ट्रेशन भी करवा लिया है, जबकि 8.45 करोड़ किसान इससे पहले भी इसका लाभ उठा रहे हैं। जी हां, बहुत से प्रदेशों में अब तक के KCC का ब्याज माफ भी कर दिया गया है। जी हां, उत्तर प्रदेश के किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड से जोड़ने के लिए 10 अक्टूबर से यह अभियान चलाया जा रहा है तथा लगभग एक लाख किसानों को मत्स्य पालन के लिए लोन भी दिया जा रहा है। इसके साथ साथ ही यहाँ पर मछली पालन के साथ साथ ही यहाँ पर मधुमक्खी पालन तथा पशुपालन के लिए भी लोन मुहैया करवाया जा रहा है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि सन 2021-22 में किसानों की आय को दोगुना करने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड एक अहम भूमिका निभा रहा है। तो मिलते हैं ऐसी ही किसी योजना के बारे में जानकारी लेकर। वीडियो पसंद आई हो तो कृपया कृपया लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि ऐसी ही विभिन्न खबरें हम आपके लिए लेकर आ सकें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।